Hello everyone, this side Monica Yadav. Hope you all good. Today I am going to teach 8th class self practice 7a. एक बच्चे ने मुझे यूट्यूब पे ही रिक्वेस्ट की थी तो स्पेशली मैं उसके लिए वीडियो बना रही हूँ। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसको लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। ये इस चैप्टर का फर्स्ट पार्ट है। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहती है तो आप मुझे कमेंट डाल देना, फिर मैं जल्दी ही इस चैप्टर का सेकंड पार्ट अपलोड कर दूंगी। चलो अभी एक्सरसाइज करते हैं। ये एक्सरसाइज हमारी लीनियर इक्वेशन की है। इक्वेशन मतलब क्या होता है? इक्वेशन एक मैथमेटिकल स्टेटमेंट होती है जिसमें दो एक्सप्रेशन इक्वल होती है। मतलब ये वाली एक्सप्रेशन जिसको हम बोलते हैं लेफ्ट लेफ्ट हैंड साइड और ये वाली एक्सप्रेशन इक्वल होती है, इसको बोलते हैं हम राइट हैंड साइड। देखो ये हमारा इक्वल का साइन है। इक्वल के साइन के जो लेफ्ट हैंड साइड है वो हमारी लेफ्ट हैंड साइड एक्सप्रेशन है, जो हमारी राइट हैंड साइड है वो हमारी राइट हैंड साइड एक्सप्रेशन है। और जो लीनियर इक्वेशन है उसका मतलब क्या होता है कि ये दोनों एक्सप्रेशन जो है हमारी इक्वल होती है। अच्छा, लीनियर इक्वेशन सोल्व करने के लिए ना हम ट्रांसपोजिंग करते हैं। कोई नंबर लेफ्ट हैंड साइड अगर नेगेटिव है और उसको हम राइट हैंड साइड लेके जाते हैं इक्वल के साइन के, तो वो पॉजिटिव हो जाएगा। अगर कोई नंबर पॉजिटिव है और उसको हम लेके जाते हैं राइट हैंड साइड तो वो क्या हो जाएगा, राइट हैंड साइड जाके नेगेटिव हो जाएगा। ऐसे ही कोई नंबर मल्टीप्लाई है और उसको लेके जाते हैं हम राइट हैंड साइड तो वो डिवाइड करेगा राइट हैंड साइड। अगर कोई number left hand side divide कर रहा है और उसको हम राइट हैंड साइड ले जाते हैं तो वो राइट हैंड साइड जाके मल्टीप्लाई करेगा। और अगर किसी नंबर को हम राइट साइड से लेफ्ट हैंड साइड ट्रांसपोजिंग करते हैं तो ऐसे ही उनके साइन में भी चेंजेस आते हैं। ओके, चलो अभी हम क्वेश्चन करते हैं। देखो ये लाइक टर्म्स है ना, एट एक्स और फाइव एक्स एक सा लग रहा है, तो फाइव एक्स की ट्रांसपोजिंग कर देते हैं हम लेफ्ट हैंड साइड और ये फोर्टीन की ट्रांसपोजिंग कर देते हैं right hand side. Is that clear? अच्छा, फिर उसको लिखना भी होता है, चलो लिखते हैं। ट्रांसपोजिंग फाइव एक्स, किधर लेके आ रहे हैं फाइव एक्स को? Left hand side, to the left hand side, short form में लिख रहे हैं हम। एंड फोर्टीन टू द, फोर्टीन को कहाँ लेके जा रहे हैं? Right hand side.
ओके, एट एक्स के साथ हमने क्या लेके आए हैं, फाइव एक्स। जो five x right hand side positive था, अगर वो लेफ्ट हैंड साइड आया तो वो क्या हो गया, नेगेटिव फाइव एक्स हो गया। दैट इज़ इक्वल टू ये फोर्टी फोर लिख देते हैं, क्योंकि फाइव एक्स तो हम लेफ्ट हैंड साइड ले जा चुके हैं, यहाँ क्या रह गया फोर्टी फोर। अब फोर्टीन को हम लेके गए राइट हैंड साइड, फोर्टीन देखो हमारा पॉजिटिव है, अगर ये राइट हैंड साइड जाता है तो ये नेगेटिव हो जाता है। यहाँ पे क्या रह गया हमारे पास, three x that is equal to thirty. अब हमें सिर्फ एक्स निकालना है तो हम थ्री की भी ट्रांसपोजिंग कर देते हैं। Transposing three to the right hand side, यहाँ सिर्फ क्या रह जाएगा लेफ्ट हैंड साइड में x that is equal to thirty. देखो थ्री और एक्स के बीच में कोई साइन नहीं था, इसका मतलब ये मल्टीप्लाई हो रहे थे। अगर कोई number left hand side multiply हो रहा है और हम उसको राइट हैंड साइड लेके जा रहे हैं तो वो क्या करेगा, राइट हैंड साइड जाके डिवाइड करेगा। चाहे तो अपॉन लिख दीजिए या डिवाइड बाय कर दीजिए, ठीक है। एक्स इक्वल टू क्या आ जाएगा, टेन। क्वेश्चन सेकंड करते हैं। हम टेन एम को लेके आएंगे लेफ्ट हैंड साइड और सेवन को लेके जाते हैं राइट हैंड साइड। ओके, लिख देते हैं transposing ten m to the left hand side and seven to the right hand side. Okay, five M के साथ हम लेके आए हैं टेन एम। टेन एम जो राइट हैंड साइड पॉजिटिव है, अगर उसको लेफ्ट हैंड साइड लेके आएंगे तो वो नेगेटिव हो जाएगा। Negative ten m that is equal to negative three और सेवन को लेके गए हम राइट हैंड साइड। सेवन देखो लेफ्ट हैंड साइड में पॉजिटिव है, अगर ये राइट हैंड साइड जाता है तो ये क्या हो जाता है, नेगेटिव। टेन में से फाइव गया तो फाइव बचा, टेन हमारा नेगेटिव था, दैट्स वाई हम नेगेटिव साइन लगा देते हैं। Negative five m that is equal to, दोनों ही नंबर नेगेटिव है, ऐसे में क्या हो जाते हैं, ऐड हो जाते हैं और नेगेटिव साइन आता है। ओके, सिर्फ हमें एम रखना है तो हम नेगेटिव फाइव की ट्रांसपोजिंग करेंगे। अब transposing Negative five to the right hand side. Negative five लेके जा रहे हैं हम, तो सिर्फ यहाँ क्या रह जाएगा, m। Negative ten, negative five m से मल्टीप्लाई कर रहा था तो ये राइट हैंड साइड जाएगा तो क्या करेगा, डिवाइड करेगा, divide by negative five. Divide करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, m इक्वल टू टू। जब हमारे डिवाइज़र और डिवाइडेंट दोनों ही नेगेटिव होते हैं तो हमारा क्वोशेंट किस में आता है, पॉजिटिव में आता है ना। आपने सेवन्थ में ये पढ़ा ही होगा। तो m इक्वल टू क्या आया हमारा, टू। थर्ड क्वेश्चन देखिए, टू वाई को लेके आएंगे हम लेफ्ट हैंड साइड और नेगेटिव फोर्टीन को लेके जाएंगे राइट हैंड साइड। चलो करते हैं transposing negative two y to the left hand side and negative fourteen to the right hand side. Eight y, eight y के साथ क्या आएगा, टू वाई। टू वाई जो कि हमारा राइट हैंड साइड नेगेटिव था, अगर उसको हम लेफ्ट हैंड साइड लेके आए तो ये क्या हो गया, पॉजिटिव। पॉजिटिव टू वाई हो गया, that is equal to six. Fourteen जो हम नेगेटिव है उसकी ट्रांसपोजिंग करते हैं अगर राइट हैंड साइड, तो वो राइट हैंड साइड जाके क्या बन जाता है, पॉजिटिव बन जाता है, पॉजिटिव फोर्टीन। एट वाई और टू वाई मिलके कितना हो गया, ten y, that is equal to twenty. अब हम टेन की भी ट्रांसपोजिंग करेंगे। Transposing ten to the right hand side. Y और टेन के बीच में कोई साइन नहीं है, इसका मतलब वो मल्टीप्लाई हो रहे थे। अगर टेन राइट हैंड साइड जाएगा तो वो डिवाइड करेगा। Y इक्वल टू क्या आ गया, टू। क्वेश्चन फोर करते हैं। Transposing P to the left hand side and negative twenty one to the right hand side.
सिक्स पी, जब पी हमारा लेफ्ट हैंड साइड आएगा तो वो क्या हो जाएगा, नेगेटिव, माइनस पी हो गया, that is equal to four, twenty one हमारा नेगेटिव है और ये राइट हैंड साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा, positive twenty one. Six P में से पी माइनस करेंगे तो फाइव पी रह गया, that is equal to twenty five. अब फाइव की ट्रांसपोजिंग कर दीजिए, transposing five to the right hand side, सिर्फ पी रह जाएगा, ट्वेंटी फाइव अपॉन फाइव हो जाएगा, क्योंकि फाइव और पी आपस में मल्टीप्लाई हो रहे थे ना, तो फाइव राइट हैंड साइड जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा, डिवाइड करेगा। पी इक्वल टू क्या आ गया, फाइव। क्वेश्चन फाइव देखो, क्वेश्चन फाइव करते हैं। आप चाहो तो आप सीधी टू की ट्रांसपोजिंग कर दो कि टू लेफ्ट हैंड साइड में मल्टीप्लाई कर रहा है तो राइट हैंड साइड में डिवाइड करेगा, और आप ब्रैकेट ओपन करके भी कर सकते हो। मैं आपको मेनली ब्रैकेट ओपन करके बताऊंगी। सबसे पहले ब्रैकेट ओपन करेंगे। ब्रैकेट के टू और ब्रैकेट के बीच में कोई साइन नहीं है, इसका मतलब ये मल्टीप्लाई कर रहा है टू जितने भी नंबर है ब्रैकेट के अंदर उन सभी से। ओके, टू को अगर एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एक्स माइनस टू को वन से मल्टीप्लाई किया तो two, that is equal to twelve. अब हम ट्रांसपोजिंग करते हैं टू की, transposing two to the right hand side, two x that is equal to twelve. ये टू हमारा राइट हैंड साइड जाएगा, ये नेगेटिव था तो ये क्या हो जाएगा, positive. Two x equal to fourteen आ गया। अभी हम टू की भी ट्रांसपोजिंग कर देते हैं क्योंकि हमें सिर्फ एक्स की वैल्यू निकालनी है। Transposing two to the right hand side, two और एक्स के बीच में कोई साइन नहीं था तो मतलब टू एक्स से मल्टीप्लाई हो रहा था, और अगर ये राइट हैंड साइड जाएगा तो ये फोर्टीन से डिवाइड करेगा। टू वन ज़ा टू, टू सेवन ज़ा, एक्स इक्वल टू क्या आ गया हमारा, सेवन आंसर आ गया।
क्वेश्चन सिक्स देखिए, seven plus three bracket T plus five bracket one that is equal to thirty one. कुछ बच्चे यहाँ पे गलती कर सकते हैं, वो सेवन और थ्री को ऐड कर देंगे, ये गलत होगा। बोडमास का रूल क्या कहता है, पहले आपको ब्रैकेट ओपन करना है। ओके, सेवन प्लस जब हम ब्रैकेट ओपन करेंगे ये थ्री दोनों से मल्टीप्लाई होगा, टी से भी और फाइव से भी। जब थ्री को टी से मल्टीप्लाई किया तो क्या आया, थ्री टी प्लस का साइन है तो प्लस का साइन, थ्री को फाइव से मल्टीप्लाई किया तो fifteen, that is equal to thirty one. अभी लाइक टर्म्स को एक साथ ले आओ, three T plus seven plus fifteen that is equal to thirty one. Three T seven और फिफ्टीन को ऐड कर दो, प्लस का साइन है तो प्लस का साइन, और जब इनको हम ऐड करेंगे तो ट्वेंटी टू आएगा, that is equal to thirty one. अभी हम सबसे पहले ट्वेंटी टू की ट्रांसपोजिंग करेंगे। Transposing twenty two to the right hand side, three T रह गया यहाँ पे सिर्फ, क्योंकि ट्वेंटी टू की तो हमने ट्रांसपोजिंग कर दी है, that is equal to thirty one. Twenty two जब आया राइट हैंड साइड, ये पॉजिटिव था तो राइट हैंड साइड होके ये क्या हो जाएगा, negative twenty two. Okay, three T that is equal to nine. अब क्या करेंगे, ट्रांसपोजिंग कर दें थ्री की भी, transposing three to the right hand side, क्या रह जाएगा हमारे पास, टी रह जाएगा, T equal to nine upon three. Three यहाँ पे डिवाइड क्यों किया, क्योंकि वो टी से मल्टीप्लाई हो रहा था। अभी थ्री के टेबल से काट दो, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, टी इक्वल टू क्या आ गया, थ्री। जैसे हमने क्वेश्चन सिक्स किया था ना, ऐसे ही क्वेश्चन सेवन सोल्व करते हैं। सबसे पहले हम ब्रैकेट ओपन करेंगे, ठीक है। फिफ्टीन प्लस ये थ्री फिफ्टीन से प्लस नहीं करना है क्योंकि ये तो ब्रैकेट ओपन करने के लिए है, है ना, इस वाले नंबर से ये मल्टीप्लाई कर रहा है। थ्री को जब फोर एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आया, ट्वेल्व एक्स, माइनस का साइन है तो माइनस का साइन, थर्टी को मल्टीप्लाई किया थ्री से तो ninety, that is equal to thirty three. Okay, twelve x minus nineteen plus fifteen, ये फिफ्टीन यहाँ ले आते हैं थोड़ी देर के लिए हम इसके पीछे, that is equal to thirty three. Twelve x ninety में से हम फिफ्टीन माइनस करते हैं, बड़ा नंबर कित कौन सा है हमारा, नेगेटिव, इसलिए माइनस करने के बाद भी क्या आएगा हमारे पास, नेगेटिव। नाइन्टी में से फिफ्टीन माइनस करते हैं तो कितना आता है, seventy five, that is equal to thirty three. अभी ट्रांसपोजिंग कर देते हैं नेगेटिव सेवेंटी फाइव की, Transposing negative seventy five to the right hand side, क्या रह जाएगा सिर्फ twelve x that is equal to thirty three. जो सेवेंटी फाइव था हमारा नेगेटिव था, अगर वो राइट हैंड साइड जाएगा तो वो पॉजिटिव बन जाएगा seventy five. Twelve x equal to one hundred eight. अब हम ट्रांसपोजिंग करते हैं ट्वेल्व की, transposing twelve to the right hand side, x रह जाएगा, x equal to one hundred eight. Twelve देखो x से मल्टीप्लाई कर रहा था, तो अगर तो अगर इसको राइट हैंड साइड ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, डिवाइड अपॉन ट्वेल्व। ट्वेल्व की टेबल में वन हंड्रेड एट नाइन पे आता है, काट दो, x equal to nine answer आएगा।